Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में जिस रिक्रूटमेंट की यहाँ पर हम बात करेंगे वो यहाँ पर national highway authority of India की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है डिप्टी मैनेजर की पोस्ट, डिप्टी मैनेजर की टेक्निकल पोस्ट पर, जिसका जो pay level, pay matrix and जो भी यहाँ पर सैलरी रहने वाली है, ग्रेड पे वगैरह सबकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर रहेगी CIVIL ENGINEERS के लिए जो डिप्टी मैनेजर की पोस्ट है। यहाँ पर जो SELECTION PROCESS रहेगी उसमें आप देखें कि जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहेगी वो यहाँ पर ई एस एग्जामिनेशन 2022 जो था यूपीएससी का, उसके आधार पर यहाँ पर आपकी जो ज्वाइनिंग रहेगी डायरेक्ट। तो आगे हम डिटेल में बात करेंगे जो यहाँ प्रोसेस रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर 50 पोस्ट यहाँ पर टोटल है, जो कि यहाँ पर कैटेगरी वाइज अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूट की गई है, जो भी यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं। एक इसके अलावा यहाँ पर पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पर कुछ सीटें यहाँ पर रिजर्व की गई है, उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे बात करें यहाँ पर जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस है उसकी यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे जी कि जो हमारी यहाँ पर पोस्ट थी डिप्टी मैनेजर टेक्निकल्स की, उसके लिए जो मैक्सिमम जो एज है वो यहाँ पर 30 ईयर रहनी चाहिए। जो क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पर तो आपकी CIVIL ENGINEERING से आपकी डिग्री होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। साथ ही यहाँ पर रिक्रूटमेंट जो क्राइटेरिया है ये डायरेक्ट यहाँ पर आपका सिलेक्शन रहेगा, जो कि यहाँ पर बेसिक रहेगा। फाइनल मेरिट जो आपकी ई एस एग्जामिनेशन 2022 में था यूपीएससी के द्वारा जो एग्ज़ाम रहता है उसमें, तो अगर आप इस कंडीशन में यहाँ पर एलिजिबल है तो आप यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो एज की बात थी तो एज में जो एज रिलैक्सेशन मिलता है रिजर्व कैटेगरी स्टूडेंट्स को तो वो भी यहाँ पर आपको मिलेगा। उसकी टर्म्स कंडीशन जो भी रहती है गवर्नमेंट्स की यहाँ पर पूरी वो लागू होती है, तो वो आप इसमें देख सकते हैं। साथ ही यहाँ पर बात करें जो यहाँ पर मिनिमम जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड जो यहाँ पर एज वगैरह एंड जो भी चीज़ें यहाँ पर मांगी गई है वह एलिजिबिलिटी से संबंधित, उनको यहाँ पर जो ये एप्लीकेशन फॉर्म की जो क्लोजिंग डेट है उसके आधार पर यहाँ पर काउंट किया जाएगा। तो जब तक के लिए आप अगर इसमें चेक करें और आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करें यहाँ पर तो जो भी यहाँ पर reserve categories students OBC ST ST का जो भी यहाँ पर, अ, डॉक्यूमेंटेशन का सिस्टम एंड जो भी यहाँ पर, अ, रहती है चीज़ें, उन सब के लिए आप इस नोट्स को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आपको एडिशनल टर्म्स एंड कंडीशन कि आपको अपने रिजर्वेशन का फ़ायदा किस तरह से मिलेगा, क्या चीज़ें आपको लगानी है, क्या करना है, उनकी डिटेल के लिए आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके वीडियो के लिंक से अच्छी तरह से वहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स भी यहाँ पर किस तरह से वो एलिजिबल रहते हैं, उनके लिए यहाँ पर जो फिजिकल रिक्वायरमेंट्स वगैरह क्या कैसे मांगी जाती है, उनकी डिटेल के लिए आप इसको चेक कर सकते हैं।
आगे हम बात करें तो SELECTION PROCESS है। SELECTION PROCESS में यहाँ पर वही बात है, डायरेक्ट यहाँ पर सिलेक्शन जो कि ई एस एग्जामिनेशन जो CIVIL 2022 था यूपीएससी का, उसके आधार पर डायरेक्ट सिलेक्शन है। इसके लिए अब अगर हम बात करें अप्लाई आपको कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आपको जाना है, इसे ओपन करना है। वहाँ से जो इन्होंने प्रोसेस दी गई है इनको फॉलो करते हुए आपको जो जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की साइज़, टाइप आदि दी गई है वो सारे आपको अप्लाई करने से पहले कलेक्ट करके तैयार करके रखने हैं, ताकि आप जब भी अप्लाई करें तो आसानी से आप इसमें अप्लाई कर पाएँ। जो जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं उसमें आप देखेंगे कि यहाँ पर जो आपको पीडीएफ अपलोड करनी होगी, जो भी आपका ई एक्स एग्जामिनेशन था उसकी कॉल लेटर आपको अपलोड करना होगा। इसी तरह यहाँ पर जो डिग्री वगैरह, फ़ोटो वगैरह जो भी मांगी गई है, सारी चीज़ें आप स्टेप बाय स्टेप इनके बताए अनुसार अपलोड कर सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट यहाँ पर 30 जून 2023 रखी गई है। तो इस डेट से आप पहले पहले ही इसके लिए अप्लाई कर दें ताकि आपको अच्छा टाइम मिल जाए और टाइम से ही आपका जो भी रहता है सारा आप पहले ही अपलोड कर सकें और आपकी जो एप्लीकेशन प्रक्रिया है वो पूरी हो सके। तो इस तरह से आपकी अगर और कोई क्यूरी रहती है इस वैकेंसी से संबंधित या फिर अदर कोई डिटेल आपको चाहिए हो तो आप हमारे इसमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करें, वहाँ से आपको टाइम से टाइम सारी डिटेल यहाँ पर बताई जाती है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह new job vacancy and updates के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। धन्यवाद।